भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है। इस देश के हर नागरिक के पास धार्मिक स्वतंत्रता है। धार्मिक स्वतंत्रता अपने धर्म की मान्यताओं को लेकर है। इसका अर्थ ये नहीं किसी अन्य धर्म की मान्यताओं को ठेस पहुंचाई जाए। Haryana के चरखी दादरी और Maharashtra से धार्मिक भावनाओं को आहत करने वाली खबर सामने आई है। दो राज्यों की इन घटनाओं में एक बात कॉमन है, वो है बीफ। इन दोनों स्थानों पर बीफ के शक होने की बुनियाद पर मारपीट की। दरअसल बीते दिन देश के दो अलग अलग स्थानों पर हुई घटनाओं ने सबका ध्यान अपनी ओर खींचा है। Haryana में कुछ लोगों ने एक प्रवासी मजदूर के साथ बीफ के शक में मारपीट की है। इसके बाद मजदूर की मौत हो गई। वहीं दूसरी घटना Maharashtra से है। यहाँ एक 72 वर्षीय बुजुर्ग अपनी बेटी से मिलने के लिए जलगांव से कल्याण जाने के लिए निकले थे। यात्रा के दौरान सीट को लेकर उनका अन्य सहयात्रियों के साथ विवाद हो गया। इस घटना के संबंध में सहयात्रियों ने एक वीडियो बनाकर उसे सोशल मीडिया पर वायरल किया है। इस घटना में बताया जा रहा है कि बुजुर्ग के पास बीफ होने के शक में ये मारपीट की गई है। दोनों घटनाओं में पुलिस एक्टिव है।
इसके रिगार्डिंग इमीडिएटली आपको पुलिस के पास पहुंचिए।
वहीं मुद्दे पर अब प्रतिक्रिया आनी शुरू हो गई है। इस पर Haryana के मुख्यमंत्री ने बयान जारी किया है।
बेसिकली 1512 हमारा यहाँ पे नंबर है, आप कॉल कर सकते हैं।
चरखी दादरी मामले में Haryana के सीएम नायब सिंह सैनी ने कहा, Mob lynching जैसी बातें कहना सही नहीं है, क्योंकि गौरक्षा के लिए विधानसभा में सख्त कानून बनाया गया है और इस पर कोई समझौता नहीं किया जा सकता है।
जीआरपी का है एंड उसके रिगार्डिंग अगर कुछ भी होता है तो इमीडिएटली पुलिस को रिपोर्ट कीजिए। एंड आम जनता से मैं ये मेरा आह्वान रहेगा, I will appeal to the society कि कुछ भी रूमर्स अगर है तो उसको ना फैलाए, किसी भी रूमर्स के चक्कर में आके कुछ गलत कदम ना उठाए, इसमें लॉ एंड ऑर्डर को जिसकी वजह से सब लोगों को परेशानी हो सकती है।
मैं कहना चाहता हूं कि ऐसी घटनाएं नहीं होनी चाहिए।
धन्यवाद।
गांव के अंदर इतनी श्रद्धा गौ माता के प्रति है कि अगर उनको पता चल जाए कि इस प्रकार का ये हालात कर रहे हैं तो गांव के लोग हैं, वो कौन रुकता है, फिर उसके अंदर क्या हुआ क्या नहीं हुआ। परंतु मैं ये कहना चाहता हूँ कि इस प्रकार की घटनाएं नहीं होनी चाहिए और ये घटनाएं दुर्भाग्यपूर्ण हैं। मैं उन लोगों से भी कहना चाहूंगा कि वो इस प्रकार के संसाधनों के अंदर संलिप्त ना हो, उससे बचना चाहिए। तो
साहब, एक ये अंतिम सवाल मेरा है,
बहुत बहुत धन्यवाद आप पार्टियों का।
ये लगातार मीडिया में खबरें आ रही हैं कि विधानसभा को भंग करेंगे, आप क्या ऐसी कोई योजना बन रही है सरकार?
क्यों भंग क्यों करेंगे? हम शपथ लेंगे, 4 तारीख के बाद शपथ लेंगे। ये कौन फैला रहा है इस प्रकार की बात? क्या बात है, हम शपथ लेंगे।
तो वहीं मुंबई से सटे ठाणे जिले के कल्याण और इगतपुरी स्टेशन के बीच एक मेल ट्रेन में बुजुर्ग की पिटाई करने का चौंकाने वाला मामला सामने आया है। यहां पर यात्रियों के एक समूह ने गौमांस का शक जताते हुए धुले एक्सप्रेस में बुजुर्ग की पिटाई कर दी। इस मामले में ठाणे जीआरपी में एफआईआर दर्ज करने के लिए रेलवे के पुलिस कमिश्नर ने आदेश दिए थे, जिसके बाद आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज किया गया है। जानकारी के मुताबिक कल्याण इलाके के बुजुर्ग हाजी अशरफ मुनियार ने मालेगांव जाने के लिए ट्रेन पकड़ी थी। उनके पास कुछ सामान भी था। कुछ यात्रियों को शक हुआ कि उनके सामान में गौमांस है। इस घटना का वीडियो सामने आया है। वीडियो में यात्रियों के समूह ने मुनियार के पास मौजूद बड़े से प्लास्टिक के डिब्बे को चेक किया तो उसमें मांस जैसा कुछ था। इसे लेकर उन लोगों ने पूछताछ शुरू कर दी। इस दौरान उन्होंने गाली गलौज की और कुछ युवकों ने उन्हें पीटा भी। इस घटना का वीडियो वायरल होने के बाद मामला सामने आया।
में बैठने की जगह को लेकर इशू शुरू हुआ था और बाद में इसको ये हुआ था। तो उसके रिगार्डिंग राइटिंग के सेक्शन है, मारा पीटी के सेक्शन है, धमकी देना, धमकाना, वो कल्याण के लिए उतरना चाहते थे, उनको वहाँ पे उतरने न देना, इसके रिगार्डिंग जो सेक्शन है वो हमने अप्लाई किया
सर, इस संबंध में वो जहां खानदेश के रहने वाले हैं वहां के बहुत सारे पूर्व जनप्रतिनिधि, समाज सेवी, जमात के लोग एक प्रतिनिधिमंडल के तौर पर अभी उन्होंने आपसे मुलाकात की, उन्होंने आपसे एक निवेदन दिया और जो एफआईआर दर्ज हुई है उसमें एडिशनल और सेक्शंस बीएनएस के लगाने की उन्होंने मांग की है और एफआईआर जो है उससे वो संतुष्ट नहीं है, ऐसा उनका कहना था। इस पर क्या कहेंगे सर?
है। इसके रिगार्डिंग उनकी जो एफआईआर है वो कंप्लेनेंट की जगह में, कंप्लेनेंट के घर में, उसकी बेटी के घर में हमने लिया है। उस वक्त उसके रिलेटिव्स वहाँ पे प्रेजेंट थे, तो जहाँ पे कंप्लेनेंट को कंफर्टेबल लगे वहाँ पे हमने एफआईआर ली है और पूरी घटना का हमने वीडियो शूटिंग भी किया है।
According to BNS.
तो according to BNS and regarding that उन्होंने जैसी घटना घटी थी और जैसे उन्होंने बताई है वैसे ही हमने एफआईआर
सर, कितने आरोपी इसमें शामिल थे? जिस तरीके से वीडियो जो सामने आया, कितने लोग गिरफ्तारी हुई?
लिया। या 3 लोगों को हमने अभी तक लिया है, हिरासत में लिया है, आगे की कार्रवाई।
बता दें कि बीफ को लेकर यह कोई नया विवाद नहीं है। बीफ को लेकर ऐसे विवाद अक्सर होते रहे हैं। गौहत्या को लेकर धार्मिक भावनाएं अक्सर बेकाबू हो जाती हैं। 2015 में अखलाक का मामला चर्चा में आया था। अखलाक पर गाय की मीट को रखने के शक में भीड़ ने पिटाई कर दी। इसके बाद अखलाक की मौत हो गई। बीफ को लेकर भारतीय कानून। भारत में बीफ से जुड़े कानून गौवंश के संरक्षण और सांस्कृतिक मान्यताओं की रक्षा के लिए सख्त हैं। गाय, बैल और बछड़े का मांस निर्यात पर प्रतिबंध है और मांस में अस्थि, शव या भैंस का आधा शव निर्यात के लिए अनुमति नहीं है। निर्यात केवल भैंस का कमजोर मांस, बकरी, भेड़ और पक्षियों के मांस तक सीमित है। गौहत्या के लिए कानून में न्यूनतम 1 साल और अधिकतम 7 साल की जेल और 5,000 रुपये का जुर्माना तय है, जबकि गौवंश के वध और कृषि पशुओं की परिवहन पर भी पाबंदी है। गौवंश के निर्यात के लिए विशेष परमिट की जरूरत होती है।
बहरहाल धार्मिक मुद्दों पर देश में अक्सर बवाल होता रहता है। धार्मिक भावनाओं के नाम पर हिंसा का देश में पुराना इतिहास रहा है। देश में इन मामलों के लिए कानून बने हुए हैं, लेकिन इन कानूनों को मजबूती से जमीनी स्तर पर नहीं उतरना भी इस तरह की घटनाओं को बढ़ावा देता है। वहीं Haryana और Maharashtra दो ऐसे राज्य हैं जहां जल्दी विधानसभा चुनाव होने वाला है। इन दोनों राज्यों में अभी बीजेपी की गठबंधन की सरकार है। इस मुद्दे को विपक्ष बड़े पैमाने पर इन चुनाव में उठाने की कोशिश करेगा। Bureau report, Punjab Kesari TV.
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं।